आज देश भर की प्रमुख अनाज मंडियों के अंदर नरमे और कपास के भाव कैसे रहे, जानेंगे इस वीडियो में। विदेशी बाजारों में तेजी आने के साथ साथ भारतीय बाजारों में भी नरमा और कपास के भाव में तेजी आनी शुरू हो चुकी है। आज आदमपुर अनाज मंडी के अंदर नरमा ऊपर के भाव में सात हज़ार एक सौ सत्तर रुपये बिक चुका है, तो वहीं दक्षिण भारत की मंडियों में आठ हज़ार के स्तर को छू गया है। वहीं अगर आज महाराष्ट्र की मंडियों की बात करें तो अकोला मंडी के अंदर आज कपास का भाव आठ हज़ार के स्तर को पार कर गया और अकोला मंडी के अंदर कपास का भाव आठ हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया। तो वहीं सेलू मंडी में कपास का भाव आठ हज़ार रुपये प्रति क्विंटल रहा। अगर बात की जाए बरवाला मंडी की तो बरवाला मंडी के अंदर आज नरमे का रेट सात हज़ार दो सौ दो रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया। तो वहीं मुक्तसर मंडी में नरमे का रेट सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। अबोहर मंडी में नरमे का भाव सात हज़ार दो सौ पैंतीस के स्तर को छू गया, जबकि कर्णपुर मंडी में नरमे के भाव में सात हज़ार छः सौ रुपये तक ऊपर जाते हुए दिखाई दिए। वहीं अगर हरियाणा में भट्टू मंडी की बात की जाए तो भट्टू मंडी के अंदर कपास का भाव छः हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर कारोबार करता दिखाई दिया। तो वहीं आदमपुर मंडी में नरमे का रेट सात हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंचा, जबकि हिंगनघाट मंडी के अंदर कपास का भाव सात हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया और भट्टू मंडी के अंदर नरमे का भाव सात हज़ार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल पर आज उसकी बोली लगती हुई दिखाई दी। अब वही अगर बात सिरसा मंडी की कर ली जाए तो सिरसा मंडी में नरमे का रेट नीचे में पाँच हज़ार तो ऊपर में सात हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये दर्ज किया गया, जबकि कपास का भाव छः हज़ार पाँच सौ से छः हज़ार आठ सौ ग्यारह पर कारोबार करता दिखाई दिया। वहीं ऐलनाबाद की मंडी में आज नरमे का रेट नीचे में छः हज़ार तो ऊपर में सात हज़ार एक सौ बयालीस रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। Bureau report, Market Times T V.